यहां पर एक विशेश बात पर ध्यान दें, पुरुष लो, कभी भी अपनी पत्नी को अकेला किसी के साथ नहीं भेजना जाएं, यह बार बार कहतें आप से, और आज इकल तो कठिन वो समय हैं, पराए पुरुष की छोड़िय रिष्टेदारों के साथ भी अकेला मत भेजो, चाहे तुमारी बेटी हो, बेहन हो, पत्नी हो, मा हो, या तो बेटे के साथ, भाई के साथ और पिता के साथ, इन तीनों के लाबा किसी के साथ नहीं जाना जाएं, आज का माहुल जितना गंदा है, आप किसी पे विश्वास नहीं कर सकते, मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है, साफ पे विश्वास कर लो पर इंसान पर आज के विश्वास मग करना इतना खतर्नाक है साप तो बजन पढ़ने पर डसेगा तुम्हे और मनस्य तो कभी भी डस सकता है तुम्हारे संग रहे को 24 गंटे हो वो तुम्हें डस्ता रहेगा तुम्हें पता भी नहीं चलेगा इतनी गिरावट मनुस के चरित्र में आई है इसका पतन है भयानक कामी, भयानक लोभी, भयानक क्रोधी इड़सा कूट-कूट के भरी है तो आज के युग में विश्वास कम से कम बेटी, बहन, मा और पतनी के सम्मान के लिए किसी पर मत कीजेगा किसी पर मत कीजेगा हम तो ब्यासपीड से समझाई सकते हैं आगे करना तो आप ही को है अब राम जी भी कहते हैं ठीक है हम दोनों पैदला जाते हैं में हमारे चर्णों की दूल से डर लग रहा है हम दोनों आ जाएंगे गंगाजी में तुम सीता को नाव में बठाल के लियाओ कहते के नहीं, कह सकते थे न, क्यों नहीं का संसार को मर्यादा का दर्शन कराना है इसलिए सब को सीखना चाहिए